Hello everyone, welcome back to my channel और मैं हूं आपकी दोस्त सुनीता। तो हमेशा की तरह आज का वीडियो भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और बहुत ज़्यादा इफेक्टिव रेमेडी आपके साथ शेयर करने वाली हूं। आज के वीडियो में मैं आपके साथ एक नहीं तीन चीज़ें शेयर करने वाली हूं। सबसे पहले शेयर करने वाली हूँ रेटिनॉल का एक फेस पैक जो कि इंस्टेंट आपकी स्किन को टाइट करेगा, पोर्स को टाइट करेगा, स्किन के ऊपर पहले ही बार में आपको ग्लो दिखने को मिलेगा। दूसरी चीज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ रेटिनॉल का सीरम। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, रेटिनॉल का सीरम और रेटिनॉल की डे एंड नाइट क्रीम, ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव चीज़ें होती है जो कि आपकी स्किन को बहुत अच्छा कर देगी। रेटिनॉल के बारे में अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको ये बता देती हूँ कि जैसे जैसे हमारी एज होती जाती है हमारी स्किन डल होती जाती है, हमारी स्किन का कोलेजन कम हो जाता है, इलास्टिसिटी कम हो जाती है, जिसके कारण हमें बहुत ज़्यादा Wrinkles, दाग धब्बे पड़ने स्टार्ट हो जाते हैं। तो रेटिनॉल एक ऐसी चीज़ है जो कि आपको मार्केट में बहुत सारी क्रीम्स के रूप में या फिर आपको सीरम के रूप में अवेलेबल हो जाएंगी, बट बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होती है और उसमें परसेंटेज होती है, अगर आप गलत यूज़ कर लोगे तो आपकी स्किन के ऊपर वो नुकसान देगी। बट घर पे आप सिर्फ एक रुपए की चीज़ से बहुत ही अच्छी ये क्रीम और सीरम और साथ ही साथ पैक बना सकते हैं जो कि हंड्रेड परसेंट नेचुरल है और बिल्कुल भी आपको नुकसान नहीं देगी। बॉयज़ गर्ल सब यूज़ कर सकते हैं। बीस साल के बाद आप इसको आराम से यूज़ कर सकते हैं। इवन अगर आप बीस साल के बाद इसको यूज़ करना स्टार्ट कर दोगे तो लंबे समय तक आपकी स्किन हेल्थी रहेगी, आपकी स्किन के ऊपर ग्लो रहेगा, Wrinkles नहीं आएंगे। रेटिनॉल का जो मेन सोर्स होता है वो होता है विटामिन ए। विटामिन ए आपको बहुत सारी चीज़ों में मिल जाएगा। यहाँ पे मैं आपके साथ लिस्ट शेयर कर दूंगी। अगर आप इसका यूज़ करना स्टार्ट कर दोगे तो खुद ब खुद आपको इससे रिजल्ट मिलना स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा विटामिन ए होता है, कोलेजन होता है। अगर आप इसका इंटरनली इंटेक करते हो तो डेफिनेटली उसका रिजल्ट आपके फेस के ऊपर दिखाई देगा। हमेशा मैं आपके साथ यही शेयर करती हूँ कि फेस के ऊपर अगर आपको ग्लो चाहिए, अच्छी स्किन चाहिए तो ऊपर के अपने फेस के ऊपर लगाने के साथ साथ खाना भी स्टार्ट कीजिए, तभी आपको उससे रिजल्ट मिलेगा। इस वीडियो में जिस तरह से मैंने आपसे कहा कि तीन चीजें आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, तीन चीजों के साथ एक बोनस भी आपके साथ शेयर करूंगी जो कि बहुत ही इजीली आपकी स्किन के ऊपर ग्लो लेकर आएगा। इन थर्टी सेकंड में आप घर पे कर सकते हैं, पूरा फेस के ऊपर करके दिखाऊंगी, आप भी इसको यूज कीजिएगा और बहुत ही अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात, जब भी हम घर पे कोई भी सीरम या क्रीम बनाते हैं तो कुछ ही दिनों में वो खराब हो जाती है, उसकी सेल्फ लाइफ बहुत ज्यादा कम होती है। बट इस क्रीम को आप महीनों तक बना के यूज कर सकते हैं। चलिए जल्दी से दिखाती हूँ कि इसको आपको किस तरह से बनाना है और किस तरह से आपको इसको अप्लाई करना है। उससे पहले दोस्तों, अगर आप मुझे फर्स्ट टाइम देख रहे हो, फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल बटन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिल पाए। जिस तरह से दोस्तों मैंने आपसे कहा कि रेटिनॉल का सीरम जो होता है बहुत एक्सपेंसिव होता है, रेटिनॉल सोर्स होता है एक विटामिन ए का, तो विटामिन ए की कैप्सूल आपको मार्केट से आराम से अवेलेबल हो जाएंगे। ट्वेंटी सेवन रुपीज़ की ये आपको बॉटल आराम से केमिस्ट शॉप से मिल जाएगी। इसमें थर्टी कैप्सूल होते हैं और एक कैप्सूल एक रुपये से भी कम आपको पड़ता है और आपको रिजल्ट वैसा ही मिलता है जैसे कि आप हजारों रुपए खर्च करेंगे रेटिनॉल की क्रीम, रेटिनॉल का सीरम मार्केट से बाय करने के लिए, रेटिनॉल का फेस पैक मार्केट से बाय करने के लिए। घर पे बहुत ही ईजिली आप इसको बना सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले बताती हूँ कि आपको फेस मास्क किस तरह से बनाना है। दोस्तों
दोस्तों इस पैक को बनाने के लिए सबसे पहले आपको लेना है वन टेबलस्पून कॉफ़ी पाउडर का। कॉफ़ी में बहुत ज़्यादा एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो कि इंस्टेंट आपकी स्किन को लाइट और ब्राइट करते हैं। जितना आपने कॉफ़ी पाउडर लिया है उतनी ही आपको पीसी हुई शुगर लेनी है। शुगर में ग्लाइकोलिक एसिड होने के कारण ये आपकी स्किन के ऊपर पॉलिशिंग का इफेक्ट देते हैं। थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कीजिए और इसके बाद दोनों ही चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। आप फोक की हेल्प से भी अच्छी तरह से मिक्स कर सकते हैं। यहाँ पे मैं हैंड ब्लेंडर का यूज़ कर रही हूँ। इसके बाद दोस्तों इसमें आपको ऐड करना है वन टेबलस्पून दही का। दही में होता है लैक्टिक एसिड जो कि आपके चेहरे के दाग धब्बों को ख़त्म करता है। अब इसमें आपको ऐड करना है दो विटामिन ए कैप्सूल का ऑयल। विटामिन ए बहुत ही अच्छे होते हैं, जिस तरह से मैंने आपके साथ एक्सप्लेन किया है। तो दो कैप्सूल आपको इसमें ऐड करके अच्छी तरह से मिक्स करना है। अभी ये आपका पैक नहीं बना है, अभी हमने इसका बेस तैयार किया है। पैक मैं आपको बताती हूँ कि आपको इसमें क्या चीज़ ऐड करनी है। तो ये आपका एक बेस बन गया। इसको आप क्या कर सकते हैं, किसी भी एयर टाइट कंटेनर में निकाल के फ्रिज में सात दिन के लिए स्टोर कर सकते हैं। और जब भी आपको पैक बनाना है इस लिक्विड का यूज़ कर लीजिए। तो दोस्तों अभी पैक बनाने के लिए आपको लेना है कॉर्नफ्लावर। तो दोस्तों कॉर्नफ्लावर जो होता है ना, इंस्टेंट आपकी स्किन को टाइट कर देता है और बहुत ही अच्छा होता है। इसमें ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज होने के कारण स्किन को वाइट भी करता है। वन टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर का लेने के बाद जो लिक्विड हमने बना के रखा है वन टेबलस्पून उसका ऐड कर दीजिए। दोनों चीज़ों को जब आप मिक्स करोगे तो आप देखोगे कि ये एक आपका जो मास्क है ना, एक जेली मास्क बन जाएगा। बहुत ही अच्छे वाला रिजल्ट मिलेगा। कॉर्नफ्लावर नहीं है तो आप इसमें मुल्तानी मिट्टी भी ऐड कर सकते हैं। अच्छी तरह से अपर डायरेक्शन में लगाइए। इस पैक को आप एवरी डे भी यूज़ कर सकते हैं। दस मिनट के बाद आप देखिए बहुत ही टाइट आपका फेस मास्क बन जाएगा, जो कि आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा टाइट करेगा, Wrinkles को दूर करेगा और आपकी स्किन के ऊपर बहुत ही अच्छे वाला ग्लो लेकर आएगा। फेस को वॉश करने के बाद आपको यूज़ करना है रेटिनॉल सीरम का, जो कि मैं आपको आगे दिखाती हूँ कि इसको किस तरह से बनाना है। रेटिनॉल सीरम का यूज़ करने के बाद आप इस तरह से दो स्पून ले लीजिए, उसको फ्रीज़र में रख के थोड़ा ठंडा करने के बाद अपवर्ड डायरेक्शन में वन मिनट मसाज करोगे तो ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगा और आपके चेहरे के ऊपर ग्लो के आने के साथ साथ आपके चेहरे के ऊपर Wrinkles भी दूर हो गए। वन मिनट में ये मसाज हो जाती है। तो आप भी इस तरह से इस मसाज को कर सकते हैं। जब भी आप सीरम लगाएं, सीरम लगाने के बाद आप दो स्पून को लेकर फ्रीज़र में रख दीजिए और ठंडे ठंडे स्पून से एक मिनट मसाज कीजिए, अमेजिंग रिजल्ट मिलेगा।
सीरम।
सीरम को बनाने के लिए सबसे पहले आपको लेना है आधा चम्मच रोज़ वाटर का। रोज़ वाटर में पीएच बैलेंस होने के कारण ये आपकी स्किन की इन्फेक्शन को कंट्रोल करता है। तो यहाँ पे मेरे पास छोटी ड्रॉपर की बॉटल है, मैं थोड़ा सीरम बनाऊंगी। अगर आपके पास बड़ी है तो ज़्यादा सीरम बनाना है, क्वांटिटी आप डबल कर लीजिए। जितना मैंने यहाँ पे रोज़ वाटर लिया है उतना ही मैंने यहाँ पे लिया है आलमंड ऑयल का, और उतना ही आपको लेना है वेजिटेबल ग्लिसरीन का। तीनों की क्वांटिटी आपको इक्वल रखनी है, ठीक है। बहुत ही इजी है इसको बनाना, मेजरमेंट करना। जितनी भी आपको क्वांटिटी बनानी है तीनों चीज़ों की आपको एक जैसी रखनी है। इसके बाद आपको इसमें ऐड करना है तीन कैप्सूल विटामिन ए ऑयल के दोस्तों, और सारी ही चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद कंटेनर में, बॉटल में निकाल लीजिए, आपका सीरम बनकर तैयार हो जाएगा। इसके बाद हम बनाएंगे Cream. सीरम लगाने के बाद, मसाज करने के बाद आपको Cream का यूज़ करना है। तो यहाँ पे मैंने Cream लगा ली है। अभी मैं बताती हूँ कि इस Cream को आपको किस तरह से बनाना है। तो दोस्तों, Cream बनाने के लिए सबसे पहले आपको बेस लेना है एलोवेरा जेल का। एलोवेरा जेल अगर आपको सूट नहीं करता है, आप यहाँ पे लेमन जेल या फिर कुकम्बर जेल का यूज़ कर सकते हैं। वन टेबल स्पून यहाँ पे मैंने एलोवेरा जेल का लिया है। इसमें आपको ऐड करने हैं तीन विटामिन ए कैप्सूल का ऑयल, और इसके बाद आपको जो भी आपके पास एसेंशियल ऑयल है आप उसकी फोर ड्रॉप्स इसमें ऐड करेंगे। अगर आपके पास कोई भी एसेंशियल ऑयल नहीं है तो आप स्किप कर दीजिए, बट अगर आप घर पे कोई भी चीज़ें बनाते हैं तो एक एसेंशियल ऑयल आपके पास ज़रूर होना चाहिए। तो सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद आपकी बहुत ही अच्छी एक रेटिनॉल Cream बन गई है, सीरम बन गया है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा।